देलुगू देशमपार्टी के मुख्या एन चंदरबाबू नाइडू ने अपने राजनीतिक भविश्य पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर चंता ने 2024 में टीडीपी को सत्ता में वापिस नहीं बैठाया तो यह है उनका आखिरी चुनाव होगा। बुद्वार रात कूर्णूल जिले से रोडशो के दोरां उन्होंने यह भावनात्मक टिपनी की। इस दोरां उन्होंने अपनी शपत को याद किया कि जब तक उनकी पार्टी सत्ता में नहीं आती विविधान सभा में नहीं जाएंगे। नाइडू ने बुद्वार को कूर्णूल जिले के अपने तीन दिवसिये दोरे की शिरुवात के पहले दिन कलूर चेनमा सरकल, बेलारी चोरास्ता और पेड़ा पाडू में रोडशो का आयोजन किया। जिसमें उन्होंने कुर्णूल शहर से YSRC सरकार के खिलाफ अपने बडूडे बडूडू अभ्यान की शुरुवात की। बाद में वह कोडू मूर पहुचे जहां पर उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री कोटाला विजय भासकर रेट्डी की प्रतिमा पर मालयरपन किया और इसके बाद एक सभा को संबोधित किया। वहां से वह देवन कोडा और पथी कोंडा में गए जहां उन्होंने रोड शो में हिस्सा लिया। सभाव को संबोधित करते हुए नाइडू ने मुख्यमंत्री Y.S. जगन मोहन रिट्डी को यह दावा करने के लिए फटकार लगाई कि उनकी सरकार ने सभी वादों को पूरा किया है। इस तथे की अंदेखी करते हुए कि वह राज्य में शदी ग्रस्त सडकों की मरमत और सिचाई परियोजना को पूरा करने में विफल रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार राज्य के साथ तीन पत्तों का खेल खेल रही है और विकास पर ध्यान केंदरित करने की बज़ाए अवांचित बयानों से लोगों को धोका दे रही है। इससे पहले नाइडू ने और वाकल में छात्रों और युवाओं के साथ बातचीत भी की और कहा कि जगन शिक्षित युवाओं को नोकरी देने के अपने वादे को पूरा करने में विफल रहे। रायल सीमा के कारेकरता मोके पर पहुँचे और गो बैक नाइडू के नारे लगाकर और तखतियां लेकर विरोध करने लगे। हालंकि पुलिस ने उनके इस विरोध को नाकाम कर दिया और रायल सीमा के कुछ कारे करताओं को हिरासत में लेकर उन्हें पथी कॉंड़ा पुलिस स्टोईशन में इस्थानांतृत कर दिया वीडियो डेस्क अमरुजला.com डाउनलोड करें अमरुजलाय और पाएं खबरें लगातार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें